आओ समझे विज्ञान कक्षा आठ। तो पाठ का नाम है चुंबकत्व, इकाई चौदह। चुंबक के गुण, चुंबक के प्रकार एवं उपयोग, चुंबकीय प्रभाव एवं चुंबकीय बल रेखाएँ, चुंबकत्व का विद्युत धारा से संबंध, पृथ्वी का चुंबक की भांति व्यवहार। अब पाठ को शुरू करते हैं यहाँ से। प्राचीन यूनान देश के लोग काले पत्थर से चमत्कार दिखाया करते थे। यह पत्थर एशिया माइनर के मैग्नीशिया नगर में पाया जाता था। इस नगर में मिलने के कारण इसका नाम मैग्नेटाइट पड़ा। अंग्रेजी में इसे मैग्नेट तथा हिंदी में चुंबक कहते हैं। इसमें कुछ अद्भुत गुण पाए गए। जब कोई लोहे का टुकड़ा इसके पास लाया जाता है तो यह उसे आकर्षित करता है तथा इसके संपर्क में आया लोहे का टुकड़ा भी अन्य लोहे के टुकड़ों को आकर्षित करता है। सबसे आश्चर्यजनक बात यह थी कि जब इसके एक लंबे टुकड़े को धागे से बांधकर स्वतंत्रता पूर्वक लटकाया जाता था तो यह उत्तर दक्षिण दिशा में स्थिर हो जाता था। इसके इस गुण के कारण यात्री इसका उपयोग यात्रा के दौरान दिशा ज्ञात करने के लिए करते थे। इसलिए इस पत्थर को अग्रम पत्थर, लीडिंग स्टोन या लेड स्टोन भी कहा जाने लगा। ऐसे पदार्थ जो लोहे या लोहे से बनी वस्तुओं को अपनी ओर खींचते हैं चुंबक मैग्नेट कहलाते हैं तथा जो पदार्थ चुंबक चुंबक की ओर आकर्षित होते हैं चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। चुंबक के प्रकार। मैग्नेट चुंबक के दो प्रकार होते हैं, प्राकृतिक चुंबक चुंबक और कृत्रिम चुंबक। तो सबसे पहले प्राकृतिक चुंबक पढ़ते हैं, जिसको बोलते हैं नेचुरल मैग्नेट। प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाए जाने वाले चुंबक को प्राकृतिक चुंबक कहते हैं। इन्हें इच्छा अनुसार आकृति नहीं दी जा सकती है। कृत्रिम चुंबक, आर्टिफिशियल मैग्नेट। मानव द्वारा निर्मित चुंबक को कृत्रिम चुंबक कहते हैं। इन्हें अपनी आवश्यकता अनुसार विभिन्न आकृति या शक्तिशाली विभिन्न आकृति तथा शक्तिशाली बनाया जा सकता है। कृत्रिम चुंबक के दो कृत्रिम चुंबक दो प्रकार के होते हैं, स्थायी व अस्थायी चुंबक। स्थायी चुंबक इसको बोलते हैं परमानेंट मैग्नेट। जिस चुंबक में चुंबक चुं, चुंबकत्व का गुण स्थायी होता है उसे स्थायी चुंबक कहते हैं। ये चुंबक लोहा, निकल, कोबाल्ट आदि के बनाए जाते हैं। इसका चुंबकत्व शीघ्र नष्ट नहीं होता है, अतः ये लंबे समय तक उपयोग में लाया जा सकते हैं। अस्थायी चुंबक जिसको बोलते हैं टेम्पररी मैग्नेट। जिस चुंबक में चुंबकत्व का स्थायी गुण का गुण स्थायी नहीं रहता है, इस चुंबक को अस्थायी चुंबक कहते हैं। अस्थायी चुंबक को गर्म मुलायम लोहे का बनाया जाता है। अधिकांश अस्थायी चुंबकों को नर्म लोहे के चारों ओर लपेटे हुए लपेटे गए चालक तार की कुंडली में विद्युत धारा प्रवाहित कर बनाया जाता है। कुंडली में जब तक विद्युत धारा प्रवाहित रहती है, नर्म लोहे में चुंबकत्व रहता है तथा धारा प्रवाह बंद करते ही इसका चुंबकत्व समाप्त हो जाता है। इन्हें विद्युत चुंबक कहते हैं। ये है विद्युत चुंबक जिसको बोलते हैं अस्थायी चुंबक। ये तार लपेटा हुआ है।
कृत्रिम चुंबकों के नाम इसे आकृति के आधार पर रखे गए हैं, जिन्हें चित्र के अनुसार दिखाया गया है। मतलब आकृति के अनुसार इनके नाम भी उसी अनुसार रखे हैं जिस आकार में ये हैं। नाल चुंबक, जो घोड़े की नाल ऐसी होती है, इस तरह है ये। हॉर्स हॉर्स शू मैग्नेट, यह अंग्रेजी के अक्षर यू के आकार का होता है ये। दंड चुंबक, बार मैग्नेट, यह आयताकार और बेलनाकार होता है ये ऐसा। चुंबकीय सुई, मैग्नेटिक नीडल, सुई के आकार का होने के कारण इसे चुंबकीय सुई कहते हैं। चित्र में दा नंबर की है ये, सुई जैसी है। यह अपने मध्य बिंदु पर एक नुकीली कील पर टिकी रहती है। यह क्षैतिज तल में स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। इसका उत्तर की ओर का सिरा उत्तरी ध्रुव एन और दक्षिणी ओर का सिरा दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। ये उत्तरी है और ये दक्षिणी है। चुंबकीय कंपास, कंपास सुई, यह एक छोटी चुंबकीय सुई है जो एक डिबिया में बंद रहती है। डिबिया के ऊपर कांच की प्लेट लगी होती है। इसमें भी उत्तर की ओर का सिरा उत्तरी ध्रुव और दक्षिण का सिरा दक्षिणी ध्रुव होता है। क्या आप जानते हैं, लगभग 1800 वर्ष पूर्व सर्वप्रथम चीन देश ने चुंबक के दिशा बताने के गुण का उपयोग करके चुंबकीय कंपास, समुद्री कंपास का आविष्कार किया। इसकी खोज से समुद्री यात्रा एवं व्यापार के क्षेत्र में नई क्रांति आई। इसके अतिरिक्त विश्व के बहुत से नए स्थानों की खोज की गई। चुंबक के गुण। क्रियाकलाप, एक चुंबक लेकर बीच में धागे से बांधकर स्वतंत्रता पूर्वक लटका दी। चुंबक ली और ये धागे से बांधकर लटका दी। आप देखेंगे कि चुंबक इस प्रकार ठहरता है कि इसका एक सिरा उत्तर की ओर तथा दूसरा सिरा दक्षिण की ओर होता है। अभी किस तरह ठहरता है, इसका जो एक सिरा है उत्तर की तरफ होगा और एक दक्षिण की तरफ होगा। अब आप चुंबक को हाथ से पकड़कर घुमाकर छोड़ दीजिए, क्या होता है? आप देखेंगे कि चुंबक दोलन करते हुए पुनः उसी पूर्व स्थिति में जाकर स्थिर हो जाएगी, जिस स्थिति में आपने इसको चित्र के अनुसार रखा था। अब इसको घुमाएंगे और छोड़ देंगे, थोड़ी देर बाद वापस इसी स्थिति में आ जाएगी। चुंबक का वह सिरा जो उत्तर की ओर ठहरता है चुंबक का उत्तरी ध्रुव तथा जो सिरा दक्षिण दिशा की ओर ठहरता है वह दक्षिणी ध्रुव कहलाता है। इन ध्रुवों को क्रम क्रमशः एन एवं एस से दर्शाया जाता है, एन और ये एस। उपरोक्त क्रियाकलाप से निष्कर्ष निकलता है कि देखो ये एन, ये एन है और ये एस है। तो एन क्या था हमारा, जो हमारा एन था वो था उत्तरी ध्रुव, हम्म उत्तरी ध्रुव, और जो हमारा एस था वो है हमारा दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो हम इसको घुमा के छोड़ देंगे तो ये वापस से इसी पोजीशन में आ जाएगी चुंबक।
मध्य बिंदु गुरुत्व केंद्र से स्वतंत्रता पूर्वक लटकाए गए चुंबक के सिरे सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में स्थिर हो जाते हैं। यह चुंबक का दैशिक दिशा बताने वाला गुण है। क्रियाकलाप नंबर टू, विभिन्न प्रकार की वस्तुएं जैसे पेंसिल, रबर, तांबा, पीतल के छोटे टुकड़े, पिन, सुई, बोर्ड पिन, लोहे की छीलन लीजिए। एक चुंबक को लेकर बारी बारी से प्रत्येक वस्तु के पास ले जाइए, क्या होता है? आप देखेंगे कि पिन, सुई, बोर्ड पिन तथा लोहे के छोटे टुकड़े चुंबक की ओर आकर्षित हो जाते हैं, जबकि पेंसिल, रबर, तांबा एवं पीतल के टुकड़े आकर्षित नहीं होते हैं। चुंबक जिन पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं उन्हें चुंबकीय पदार्थ कहते हैं। जो पदार्थ चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होते उन्हें अचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। चुंबक चुंबकीय पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करता है जबकि अचुंबकीय पदार्थों को आकर्षित नहीं करता। अब क्रियाकलाप नंबर तीन, एक कागज पर लोहे का बुरादा लेकर फैला दीजिए। एक छड़ चुंबक को लोहे के बुरादे पर लेकर जाइए और घुमाइए। आप क्या देखते हैं? आप देखते हैं कि चुंबक के दोनों सिरों पर लोहे का बुरादा सबसे अधिक मात्रा में चिपकता है। कागज पे हमने रखा, ऊपर से छड़ वाले चुंबक ले आए, तो ये दोनों सिरे हैं, यहाँ यहाँ पे जो बुरादा था लोहे का वो चिपक गया है। आप देखते हैं कि चुंबक के दोनों सिरों पर लोहे का बुरादा सबसे अधिक मात्रा में चिपकता है तथा मध्य में सबसे कम चिपकता है, जो ये यहाँ पर मध्य में थोड़ा बहुत चिपकेगा सबसे कम। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि चुंबक के सिरों पर चुंबकत्व सबसे अधिक तथा मध्य में सबसे कम होता है। जो चुंबक में चुंबकत्व होता है इन सिरों पर सबसे ज़्यादा होता है, मध्य में बहुत कम होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे, इसके आगे से क्रियाकलाप नंबर चार से अगली वीडियो में पढ़ेंगे।